हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं resolution of vectors. Resolution of vectors म्हणजे काय असतं की तिरक्या vectors ला मला दोन सरळ vector मध्ये कन्वर्ट करायचं आहे. ठीक आहे, दोन परपेंडिक्युलर सरळ vectors मध्ये कन्वर्ट करायचं आहे जे आपापसामध्ये 90 डिग्री फॉर्म करतील. ठीक आहे, सो त्याच्या अगोदर आपण एक छान गोष्ट बघूयात. काय गोष्ट आहे ती, तर एक ना बाळू नावाचा मुलगा असतो, बाळू नावाचा मुलगा. ठीक आहे, त्याच्याबरोबर आणखीन त्याचे दोन फ्रेंड्स असतात. एकाचं नाव असतं रामू आणि दुसऱ्याचं नाव असतं शामू. ठीक आहे, सो हा कोण आहे? बाळू. ठीक आहे, बाळू. हा कोण आहे? रामू आणि हा आहे शामू. ठीक आहे, तर आता बाळू म्हणतो की मी माझ्या विहिरीकडे चाललोय. मी कुठे चाललोय? माझ्या विहिरीकडे चाललोय. ठीक आहे, रामू म्हणतो मला विहिरीकडे जायचं नाहीये. ठीक आहे, मी चाललोय माझ्या शेतामध्ये. ठीक आहे, मी माझ्या शेतामध्ये चाललोय. ठीक आहे, शेत म्हणजे इंग्लिशमध्ये त्याला म्हणतात फार्म. ठीक आहे, हिंदी में बोलते हैं खेत. ठीक आहे, शामू म्हणतो मला कंटाळा आला, मी घरी चाललो. ठीक आहे, सो शामू म्हणतो मी घरी चाललो. सो शामू घर जा रहा है, होम. ठीक है, ओके, बाळू जा रहा है इधर, राइट, शामू जा, रा-, शामू जा रहा है घर, रामू जा रहा है खेत में। ठीक है, इधर जाने के बाद तीनों आप अपने जगह पे पहुंच गए। ठीक है, बाळू ने रामू को क्वेश्चन पूछा, क्या रे मैं कितना दूर हूं? उसने रामू को क्या पूछा, क्या रे मैं कितना दूर हूं? तो रामू अंतर देखने लगा अपने आंखों से, तो ये बोला कि भाई तू इतना दूर है। ठीक है, तू कितना दूर है? इतना दूर है, मतलब तू कितना चला है, तू कितना दूर है मेरे से, तू इतना दूर है। बाळू ने फिर से शामू को पूछा कि भाई शामू मैं कितना दूर हूं? तो शामू बोल रहा है कि तू भाई इतना दूर है। ठीक है, इतना दूर है। ठीक है, सो बाळू को ये नहीं समझ में आया कि भाई मैं चला कितना। ठीक है, रामू बोल रहा है तू इतना दूर है, शामू बोल रहा है तू इतना दूर है, बट दोनों अलग-अलग पोजीशन पे थे। ठीक है, सो असलियत में बाळू ने जो अंतर काटा, राइट, वो शामू से इतना दूर है, मतलब वही ये रामू ने खेत में जाने की तरफ काट लिया था। ठीक है, मतलब ये बाळू का जो डिस्प्लेसमेंट है ना भाई साहब, ये जो कुछ डिस्प्लेसमेंट है आर vector, ठीक है, ये असलियत में शामू एंड रामू के डिस्प्लेसमेंट के बराबर हो गया अगर मैं दोनों को vector फॉर्म में ऐड करूं, राइट। vector एडिशन का वीडियो हम लोगों ने फॉर्म किया है, वो एक बार देख लो, कोऑर्डिनेट एक्सिस में भी, ट्रायंगल एंड पैरेललोग्राम दोनों में, ठीक है। तो हम लोग अभी क्या करेंगे, इसका ही एक रेप्लिका इधर फॉर्म करेंगे vector फॉर्म का, ठीक है। तो बाळू इधर चला है, ठीक है, बाळू इकडे गेलेला आहे ह्या पॉइंटवरनं या पॉइंटवर, ठीक आहे, आणि शामू इकडे गेलेला आहे आणि रामू बरोबर इकडे गेलेला आहे, ठीक आहे। रामू हा बाळूच्या बरोबर सरळ आहे आणि शामू पण बाळूच्या बरोबर सरळ आहे, ठीक है। So understand the fact that कि ये होगा आर vector, ठीक है। अगर मैंने इधर ट्रायंगल फॉर्म किया, ठीक है, अभी ये तीनों लड़के ही है तो लव ट्रायंगल नहीं होगा, तो ये ओ, ये ए, ये सी एंड ये बी, ठीक है। Now we need to understand कि भाई अगर मुझे ये ओ सी वैल्यू निकालना है तो भाई ये हो रहा है परपेंडिकुलर, ये हो रहा है परपेंडिकुलर, ठीक है। इधर अगर मैंने एक एंगल फॉर्म किया थीटा, ठीक है, आप कोई भी करो अल्फा बीटा, ये मैंने थीटा फॉर्म किया है, ठीक है। सो अगर ये थीटा है तो ये ट्रायंगल में अभी Mathematics कर लेते हैं, इन ट्रायंगल ओ सी बी, ये ट्रायंगल में क्या मुझे कॉस थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, what will be value of cos theta? Cos theta का वैल्यू क्या आ जाएगा, O B divided by O C, क्या होगा, O B divided by O C. O C का वैल्यू तो हमें पता है, ओ सी का वैल्यू क्या है, आर vector, ठीक है, ये vector फॉर्म में है तो उसका magnitude क्या होगा, आर होगा, और कुछ नहीं होगा, ठीक है। सो ओ बी को आर के फॉर्म में हम लोग लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। देखो तो ये कॉस थीटा हो गया, तो इधर मैं लिख देता हूँ ओ सी को लेफ्ट हैंड साइड खींच लेता हूँ, you'll get O C cos theta which is equal to O B. Ultimately मुझे ओ बी vector जो मिला है वो क्या हो गया है, ओ सी कॉस थीटा, मतलब ही R cos theta. Is it very clear to you? ठीक है, तो ये मुझे क्या मिला है, आर कॉस थीटा, ये एक डायरेक्शन में जा रहा है, एक अलग डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। अगर ये थीटा है, ठीक है, तो ये कितना होगा भाई साहब, ये कितना होगा, क्योंकि ये 90 डिग्री है तो ये कितना होगा, 90 माइनस थीटा, कितना होगा, 90 माइनस थीटा। बट हम लोगों को दो दो एंगल लेके कंफ्यूज होना नहीं है, इसीलिए हम लोगों को क्या करना है, ये एक ही एंगल लगाना है एंड हम लोगों को ज्योमेट्री सीखनी है। कशी ज्योमेट्री वापरायची, नीट बघा। आता हा थीटा आहे, ठीक आहे, इथे अँगल फॉर्म आपल्याला नाही करायचा आहे, हाच अँगल वापरायचा आहे। इथे आपल्याला काय बघायचं आहे बघा, ओ ए vector, क्या मैं बोल सकता हूं, ये जो रेक्टेंगल है ओ ए सी बी, ये जो रेक्टेंगल है उसमें ओ ए vector जो है that is equal to B C vector, okay. ये दोनों कैसे होंगे, पैरेलल एंड सेम magnitude के हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इक्वल vector.
कौन से vectors होंगे वो? इक्वल vectors होंगे। ओके, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अभी इधर मैं अगर साइन थीटा ले लूं तो साइन थीटा भाई साहब BC डिवाइडेड बाय OC होगा, जो OC मुझे मालूम है, इसका मतलब मुझे BC का भी वैल्यू आ सकता है, अल्टीमेटली OA का भी वैल्यू आ सकता है। क्या मैंने टेढ़े vector को दो सीधे vector में कन्वर्ट कर दिया, जो एक वर्टिकल है एंड दूसरा हॉरिजॉन्टल है? This is the scenario of resolution of vector in 2D। ये 2D का vector का सिनारियो हम लोग देख रहे हैं, मतलब ये तीनों को हम लोग हेलीकॉप्टर से ऊपर से देख रहे हैं, तो हम लोगों को समझ में आ जाएगा कि भाई ये आर का एक टुकड़ा जो है, एक पार्ट जो है वो एक्स एक्सिस में दौड़ रहा है एंड एक दौड़ रहा है वाई डायरेक्शन में, ठीक है। सो एक अगर ईस्ट में दौड़ रहा है तो एक जा रहा है नॉर्थ की तरफ, ठीक है। सो let us move for, ये इक्वल vector तो हमें मिल गए, let us move for sine theta वाला पार्ट। चलो तो अभी क्या लिख देते हैं हम लोग, साइन थीटा। क्या आ जाएगा ये साइन थीटा? सेम ट्रायंगल में साइन थीटा निकालो, साइन थीटा आ जाएगा BC डिवाइडेड बाय OC, ठीक है। सो इसके चलते मुझे BC का वैल्यू आ जाएगा भाई OC साइन थीटा, मतलब ही R साइन थीटा। आपने अगर अच्छी तरीके से देख लिया तो ये दो पार्ट्स है, दो पार्ट्स को मैंने vector के रूप में लिख दिया तो मुझे ये एक vector को मैंने दो अलग-अलग vector में कन्वर्ट किया है या ऐड करके ये एक vector बना है, ऐसे महसूस होगा, राइट। जैसे हम लोगों ने रिजल्टेंट vector फॉर्म किया था, क्या फॉर्म किया था? रिजल्टेंट vector. रिजल्टेंट vector के एग्जैक्टली उल्टा हम लोगों को मिल जाएगा RESOLUTION OF VECTOR. Resultant vector में दो vector को एक vector में कन्वर्ट किया था। अभी इधर एक टेढ़े vector को दो अलग-अलग vector, vector में कन्वर्ट करना है जो म्यूचुअली परपेंडिकुलर है एंड हम लोग आई जे के ये फॉर्मेट में हम लोग इजीली लिख पाएंगे एंड इसके चलते हम लोग और अलग-अलग vectors का, मल्टीपल vectors का भी एडिशन कर सकते हैं, ठीक है। म्हणजे कापसासारखं असं ओपन केलं तर वाती छान बनतात ना, राईट, तसंच हे है। सो विल गेट दैट की R vector which is equal to, I can say that R cos theta, ये कौन से डायरेक्शन में जा रहा है बेटा? ये डायरेक्शन कौन सा है? ये डायरेक्शन है माइनस आई कैप वाला डायरेक्शन, ठीक है। ओ बी अगर इधर जाता एंड ए ओ अगर इधर जाता तो आई एंड जे डायरेक्शन बन जाता, ठीक है। तो ये माइनस आई कैप एंड इधर क्या है, जे कैप। तो इसको डायरेक्टली हम लोग ऐड नहीं कर सकते क्योंकि ये vector अलग-अलग दिशा में जा रहे हैं, ठीक है। तो अल्जेब्रिकली ऐड नहीं हो सकते। आर कॉस थीटा, इधर मैं ब्रैकेट में लिखूंगा माइनस आई कैप प्लस इधर आ जाएगा आर साइन थीटा, इधर आ जाएगा जे कैप, ठीक है। ये जे कैप है, ये माइनस आई कैप है। इन शॉर्ट टेढ़े vector को सीधा कुछ इस प्रकार किया जाता है।
इन शॉर्ट ध्यान में ये रखना है कि जिधर थीटा है, अभी थीटा मैंने इधर दिया था, मान लो आपको ऊपर वाला थीटा भी दे सकते हैं न्यूमेरिकल में, तो आप क्या करोगे, आपको वो पर्टिकुलर एंगल लेना है एंड वो पर्टिकुलर जो दिया हुआ एंगल लेना है एंड एंगल के नज़दीक वाला adjacent side will be cos का साइड होगा, ये ध्यान में रखो, ठीक है। सो ये है adjacent side, adjacent to theta and this will be your opposite to theta, ठीक है। मतलब थीटा के अपोजिट वाला साइन साइड क्या होगा, hypotenuse into sine theta. Theta के नजदीक वाला साइड क्या होगा, hypotenuse into cos theta. This is resolution of vector in 2D format, ठीक है। सो हम लोग आगे बढ़ देते हैं कि भाई RESOLUTION OF VECTOR हम लोग 3D फॉर्मेट में कैसे लर्न करें, ठीक है। उसके लिए थोड़ा सा इमेजिनेशन पावर बढ़ाना है, राइट। मतलब मुझे ये देखना है, अभी बाळू, रामू, शामू हे तीन जण झाले, ठीक आहे। आता या इमॅजिनेशन पॉवर वाढवा बरं का। आपण आता तीन जण इन्व्हॉल्व केलेले होते, आता आणखीन एक इन्व्हॉल्व होणार आहे, ठीक आहे। एक जण आहे की जो ड्रोन उडवतोय, ठीक आहे। काय उडवतोय, ड्रोन उडवतोय, ठीक आहे। आणि ड्रोन जातोय सरळ दिशाने वरती, ठीक आहे। म्हणजे आता ड्रोन गेला वरती, ठीक आहे, त्याच्यानंतर रामू गेला इकडे आणि शामू गेला इकडे, ठीक आहे। ड्रोन असा बरोबर वरती पोहोचलेला आहे सच दॅट हा ड्रोन वरती असा इकडे पोहोचलेला आहे, ठीक आहे। आणि बाळूची जी विहीर आहे, ठीक आहे, ती थोडीशी उंचावर आहे, टेकडीवर आहे, ठीक आहे, म्हणजे डोंगरावर आहे। तो बाळू असा चढत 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 वरती गेला, ठीक आहे। आता इथे गडबड अशी होते की माझ्याकडे जे अँगल्स आहेत, राईट, हा एक अँगल आपला तिरका आहे, राईट, जो एक्स ॲक्सेसला तयार झालेला आहे, वाय ॲक्सेसला तयार झालेला आहे। म्हणजे रामूकडे येणारा ॲक्सेस वेगळा, शामूकडे येणारा, अ, रामूकडे येणारा अँगल वेगळा, शामूकडे येणारा अँगल वेगळा आणि ड्रोनने कॅप्चर केलेला अँगल वेगळा, बरोबर। म्हणजे ड्रोन जर असा जातोय तर बाळूकडे येणारा अँगल हा असा असणार आहे, ठीक आहे। त्याच्यानंतर हा जो बाळू आहे तो शामूकडे येणारा अँगल हा इकडून असा असणार आहे, ठीक आहे। त्याच्यानंतर रामूकडे येणारा अँगल आणखीन वेगळा असणार आहे। मग तिथे इमॅजिनेशन पॉवर आपल्याला वाढवायला हवे। कसं काय करायला लागेल, मी डायग्रामॅटिकली रिप्रेझेंट करतोय। So understand that resolution in 3D। अभी रिजोल्यूशन इन 3D मतलब क्या है कि इसको ही हम लोग बोलते हैं डायरेक्शन कोसाइन। क्या बोलते हैं, डायरेक्शन कोसाइन। अब ये डायरेक्शन कोसाइन क्यों लिखा है, क्योंकि इधर साइन थीटा हम लोग यूज ही नहीं कर लेंगे। इधर हम हर एक एक्सेस के साथ कुछ अलग-अलग एंगल ट्रीट करेंगे। जैसे मैंने रिजोल्यूशन में पहले के स्लाइड में आपको बताया था कि 90 माइनस थीटा नहीं यूज करना है हमें, हमें सिर्फ थीटा यूज करना है, राइट। सो इधर हम लोगों ने तीन अलग-अलग एंगल यूज किए, बट सब जगह कॉस ही यूज किए। कैसे देख लो, तीन अलग अलग vectors है, ठीक है, ये तीन अलग अलग vectors तीन अलग अलग दिशा में जा रहे हैं, mutually perpendicular to each other, ठीक है। अभी ये जो कुछ vector जा रहा है, एक vector टेढ़ा vector है जो स्पेस में है, कुछ इस प्रकार, ओके। अभी ये जो है वो असलियत में कैसा है मालूम है? ये अगर ओरिजिन है, ये z एक्सिस, ठीक है, this is an x axis, ठीक है, दिस इज वाई एक्सिस। इसमें भी आपको ट्रिक बता रहा हूं, एक्स वाई जेड कैसे सिलेक्ट करने के। एक्स की तरफ हाथ होगा, राइट, वाई की तरफ फिंगर मूव हो जाएंगे एंड जेड हो जाएगा अपर की तरफ, ठीक है। किधर भी कौन से भी एक्सेस फॉर्म नहीं होते, ठीक है। सो एक्स ये, वाई इधर एंड जेड ऊपर, मतलब जेड ऊपर है, एक्स इधर है, वाई इधर है, ठीक है। एंड मैंने अगर देख लिया कि भाई बाड़ू इधर से ये ऊपर है ना, ऊपर जा रहा है ऐसा, ठीक है, तो कितना ऊंचा गया ये कौन बताएगा? ये ड्रोन बताएगा, ड्रोन कितना हाइट गया, ठीक है। वो एक्स एक्सेस पे कितना गया ये कौन बताएगा? ये बताएगा रामू बताएगा, इधर रामू जा रहा है, ठीक है। वो वाई की तरफ कितना जा रहा है वो शामू बताएगा। Is it very clear? ठीक है। तो अभी हम लोग क्या देख रहे हैं कि भाई बाड़ू इधर गया है, ठीक है। अभी हम लोग बाड़ू के बारे में चर्चा नहीं करेंगे, सिर्फ vector के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो ओ ए, ए से लेके मैंने अगर इसको परपेंडिकुलर, एक्स एक्सेस को परपेंडिकुलर फॉर्म किया है, ठीक है, तो इसके साथ एक एंगल क्रिएट होगा जिसको मैं बोलूंगा अल्फा। इसको क्या बोलूंगा? अल्फा एंगल बोलूंगा, ठीक है। सिमिलरली वाई के साथ भी एक एंगल क्रिएट होगा जिसको मैं बोलूंगा बीटा। क्या बोलूंगा? बीटा, ठीक है। सिमिलरली ये एक जेड एक्सेस के साथ भी एंगल क्रिएट करेगा जिसको मैं बोलूंगा ग्यामा, ओके। सो इधर मैं, इधर एक्स वाई जेड कैसे फॉर्म कर सकता हूं मैं? एक्स वाई जेड, ये बाहर आ रहा है असलियत में, मैंने आपको, मैं आपको दिखा रहा हूं कि ये बाहर आ रहा है। बाहर आने के लिए एरो भी मैंने आपको एक वीडियो में बताया था, ठीक है। सो वो कैसे हो जाता है? इस प्रकार हो जाता है, आउट ऑफ द प्लेन, बराबर। तो असलियत में ये जेड एंगल का दिशा है, जेड डायरेक्शन का दिशा है। तो इसके लिए मैं क्या लिखूंगा? के कैप लिखूंगा। क्या लिखूंगा? के कैप, ठीक है। ये जेड एक्सेस है, ये है एक्स एक्सेस, इसको मैं लिखूंगा आई कैप, ठीक है। एंड ये है वाई एक्सेस जिसको मैं लिखूंगा जे कैप, ठीक है। बहुत बढ़िया, वाह वाह। सो इधर ये जो पार्ट होगा ना, इधर ओ ए एंड इधर मैं लिख दूंगा ओ बी, क्या मैं लिख सकता हूं O B is equal to O A cos alpha? बिल्कुल लिख सकता हूं। सो, इधर मैं लिख दूंगा कि भाई O B which is equal to O B vector का magnitude which is equal to क्या होगा, ओ ए vector का magnitude multiplied by cos alpha. बहुत खूब, ग्रेट। सिमिलरली क्या मैं बोल सकता हूं ओ बी vector जो है, अभी ये परपेंडिकुलर कैसे फॉर्म हो जाएंगे अच्छे से समझ लो कि इधर परपेंडिकुलर, ये इस तरफ परपेंडिकुलर फॉर्म होंगे, एक्सेस को परपेंडिकुलर फॉर्म होंगे। सिमिलरली ये भी ऐसे आएगा एंड जेड एक्सेस को परपेंडिकुलर फॉर्म करेगा, ठीक है, ये परपेंडिकुलर फॉर्म कर रहा है ये पॉइंट पे, ओके। तो तीन अलग अलग, मतलब इधर आपको बोर्ड पे ऐसे दिख रहा है कि ये 2D है, बट असलियत में ये पॉइंट किधर है, एक पॉइंट इधर है, ठीक है। तो ये एक्स एक्सिस के, ये एक वाई एक्सिस एंड ये एक एक्सिस है, तीन एक्सिस की तरफ तीन अलग अलग दिशा में वो जा रहा है, कितने डायरेक्शन में जा रहा है, कितना magnitude से जा रहा है, वो आपको ओ बी, ये ओ सी एंड ओ डी बताएंगे, O B, O C and O D बताएंगे, ठीक है। अभी ओ सी की चर्चा होगी, चर्चा on O C. How to find out O C, ये भी बीटा एंगल के एडजेसेंट साइड में है। कैसे है? बीटा एंगल के एडजेसेंट साइड में। आई कैन से दैट कि भाई ओ सी का वैल्यू हो जाएगा O C vector which is equal to O A vector का magnitude multiplied by cos beta, ठीक है। सो सिमिलरली ओ डी vector भी लिख सकते हैं हम लोग, ये हो जाएगा O D vector which is equal to O A vector cos gamma हो जाएगा, ठीक है। सो तीन मुझे वैल्यूज मिल गए तीन अलग-अलग डायरेक्शन में, ठीक है। सो ये मैं लिखूंगा कि भाई ये जा रहा है एक्स एक्सिस में, ये एक्स एक्सिस की दिशा वाला है, ठीक है, ये है वाई एक्सिस की दिशा वाला, ठीक है, एंड ये है जेड एक्सिस की दिशा वाला। क्या मैं बोल सकता हूं कि भाई ये लोग जो है ना, इन लोगों का मैंने एडिशन किया, vector एडिशन किया, तो मुझे ये vector मिल सकता है ओ ए vector, बराबर। So let us say here I will write this as O A vector which is equal to O B vector plus O C vector plus O D vector. ये तीनों का मैंने एडिशन किया तो मुझे ओ ए मिलेगा। उल्टा किया मतलब ओ ए को तीन पार्ट्स में तोड़ दिया, जैसे 2D में हम लोगों ने दो पार्ट्स में तोड़ दिया था परपेंडिकुलर, इधर हम लोगों को म्यूचुअली परपेंडिकुलर तीन vectors में तोड़ दिया है, तो तीनों का एडिशन, vector एडिशन करेंगे तो मुझे ओ ए vector आएगा, ठीक है। अभी ओ बी vector का magnitude multiplied by unit vector होगा तो वो vector बन जाएगा, बराबर। So can I say that this is nothing but O B vector का magnitude multiplied by I cap, प्लस इधर मैं लिख दूंगा ओ सी vector का magnitude multiplied by J cap plus इधर मैं लिख दूंगा ओ डी vector का magnitude multiplied by K cap, ये हो जाएगा। ओके, सो ओ बी vector का आया है आपल्याकडे, O A vector magnitude cos alpha. तो ओ ए vector magnitude इतना ना लिख के हम लोग डायरेक्टली भी लिख सकते हैं ओ ए कॉस अल्फा, इसका मीनिंग यही हो गया। तो O A cos alpha I cap plus इधर हो गया O A cos beta J cap plus O A cos gamma K cap. Okay, so O A में कॉमन निकालूंगा, ये आ गया ओ ए, ठीक है। ये जो कुछ पार्ट आएगा ना, cos alpha I cap plus cos beta J cap plus cos gamma K cap, यह आपको अच्छी तरीके से ध्यान में रखना है। इसका एक ज़बरदस्त एकदम सटीक फॉर्मूला है, ध्यान में रखना। ये Mathematics जो JEE करने वाले हैं वो vector 3D ये फॉर्म में, ये पर्टिकुलर चैप्टर में एकदम डिटेल में सीखने वाले हैं। Physics में हम लोगों को एक सिंपल फॉर्मेट सीखना है, सिंपल वे सीखना है एंड आगे जाके हम लोगों को उसको यूज़ करना है। NEET बच्चों को लिए डायरेक्टली ये फॉर्मूला ही लर्न करना है। So cos square A plus cos square beta, sorry cos square A नहीं, कॉस स्क्वायर अल्फा हो जाएगा, cos square beta plus cos square gamma which is equal to 1। ये फॉर्मूला अच्छी तरीके से ध्यान में रखना, ठीक है। इसका प्रूफ तो आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएगा अगर मैंने क्या किया, इसका यूनिट vector के रूप में फॉर्म किया, मतलब ओ ए अगर यूनिट vector हो गया, ठीक है, ओ ए अगर यूनिट vector हो गया या इसका magnitude में भी मैं फॉर्म कर दूं तो क्या हो जाएगा, O A which is equal to square root of हर एक का स्क्वायर हो जाएगा एंड मेरा आंसर ये मिल जाएगा। सो, अगर मैंने magnitude के फॉर्म में किया तो मुझे आंसर ये मिल जाएगा। अगर ये कॉस स्क्वायर के बदले में साइन स्क्वायर करूँ तो क्या हो जाएगा, हर एक cos square alpha, cos square beta, cos square gamma को मुझे कन्वर्ट करना है साइन स्क्वायर के रूप में, तो 1 minus sine square alpha plus 1 minus sine square beta plus 1 minus sine square gamma, मतलब एक 1 जो है वो ऐड हो गया 3 बार, तो 3 plus cos square alpha, sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma, ऐसे हो जाएगा। एंड ये जो कुछ 3 जो है, राइट, ये मैं लेफ्ट हैंड साइड भेज दूंगा एंड मेरा फाइनल आंसर आ जाएगा। अगर मैं साइन स्क्वायर के बारे में चर्चा करूं तो sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma which is equal to 2, ये पार्ट आ जाता है, ठीक है। कैसे आ जाएगा, कॉस स्क्वायर अल्फा को क्या करना है, 1 minus sine square alpha, 1 minus cos square, 1 minus sine square beta, 1 minus sine square gamma, ठीक है। तो माइनस हर एक जगह मैं क्या कर दूंगा, कॉमन निकालूंगा एंड बोलूंगा sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma, ठीक है। एंड ये जो थ्री है ये इधर थ्री आ जाएगा, माइनस कॉमन निकालूंगा एंड इधर तो वन था, राइट, एंड ये, ये जो वन है सब्ट्रैक्ट होगा, इधर का उधर, उधर का इधर, यही तो करना है हम लोगों को। एंड फाइनली आंसर क्या आ जाएगा, ये, ठीक है। तो sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma which is equal to two. अभी इसमें क्वेश्चंस कैसे पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस हम लोग अलग से लेने वाले हैं इसमें, ठीक है। तो आज हम लोगों ने सिर्फ एंड सिर्फ क्या देखा है, resolution of vector in 2D format and in 3D format. 2D में ये ध्यान में रखना है, एंगल हमें एक ही लेना है, 3D में एंगल अल्फा बीटा गामा तीनों लेने हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके न्यूमेरिकल्स भी खत्म कर देंगे, vector एडिशन के भी न्यूमेरिकल्स खत्म कर देंगे एंड रिजोल्यूशन के भी न्यूमेरिकल्स खत्म कर देंगे। सो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना फॉर प्रैक्टिस सेशंस, वो बहुत ज़रूरी है। Thank you so much.